हेलो फ्रेंड्स, आप आज के इस वीडियो में जानेंगे कि किस प्रकार से किसी भी LED बल्ब को repair किया जा सकता है, यानी ठीक किया जा सकता है, ठीक है। तो देख सकते हैं मैंने इस प्रकार ख़राब पड़े LED बल्ब को होल्डर पर लगा करके उसके बाद इसके LED को आपको अच्छी तरीके से देखना है। फिर जो है इसके जो दो टर्मिनल निकले हुए हैं इस प्रकार, इस पर चिमटी की मदद से दोनों को शॉर्ट करके देखना है। अगर इस पर करंट आ रहा है तो आप समझ जाइएगा कि ये इसके अंदर लगा हुआ सर्किट जो है वो सही है, ख़राब इनके LED पर है, ठीक है। तो एक एक LED को इस प्रकार से शॉर्ट करते जाना है। जिस भी LED को आप शॉर्ट करेंगे और ये LED बल्ब जलने लगेगा तो समझ जाइएगा कि वो LED बल्ब ख़राब है, उसको वहाँ से तोड़ करके हटा दीजिएगा, ठीक है। तो इस LED बल्ब में एक सेक्शन काम कर रहा है, दूसरा सेक्शन काम नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं मैंने ख़राब पड़े LED बल्ब को इस प्रकार से तोड़ के हटा लिया है, ठीक है। तो इस पर मैं फ्लक्स लगा करके इस पर अब सोल्डरिंग कर दूंगा। तो देखिए मैं किस प्रकार से फ्लक्स लगा रहा हूँ। तो देख सकते हैं मैंने इस प्रकार से इस पर पेस्ट लगा करके उसके बाद इसको अच्छी तरीके से दोनों टर्मिनल को शॉर्ट कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं। अगर आपके घर में भी इस प्रकार का LED बल्ब है तो आसानी से आप इस प्रकार से इस मेथड से repair कर सकते हैं, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं जैसे ही लगाया होल्डर पर एक सेक्शन काम करने लगा, ठीक है। अब जो है इस पर ये LED ख़राब था तो मैं देखिए इस LED को इस प्रकार शॉर्ट कर रहा हूँ तो ये पूरा सेक्शन इधर और उधर वाला दोनों जलने लग रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार मैं भी इस LED को सेम मेथड से तोड़ के हटा करके उसके बाद इस पर सोल्डरिंग चढ़ा दूंगा। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इस पर भी सोल्डरिंग चढ़ा लिया हूँ। उसके बाद जो है इसको चेक करके देखेंगे कि ये LED बल्ब जो है सही हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो देख सकते हैं मैंने जूम करके भी आप लोगों को दिखा दिया हूँ कि किस प्रकार मैंने शॉर्ट किया है, ठीक है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इस LED बल्ब को डायरेक्ट 220 वोल्ट एस पर लगाया और ये LED बल्ब जलने लगा। तो आप भी इस प्रकार से अपने घर पर ही LED बल्ब को repair कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।